Welcome to my channel. आज हम पढ़ने जा रहे हैं radius of curvature at origin by Maclaurin method का यूज़ कर कर। पिछले लेक्चर में हमने न्यूटन्स मेथड से radius of curvature at origin निकालना सीख लिया था। आज हम Maclaurin Method से निकालना सीखेंगे। जो न्यूटन्स मेथड था उसका यूज़ हमने तब किया जब हमारी गिवन इक्वेशन में लोएस्ट डिग्री टर्म एक थी, लेकिन जो Maclaurin Method है उसका यूज़ हम जब करेंगे जब हमारी एक से ज़्यादा लोएस्ट डिग्री टर्म हो। एक टर्म मान ली हमारी x में है, दूसरी हमारी y में हो सकती है, या एक हमारी y में है और दूसरी हमारी z में हो सकती है। तो इस तरीके से जब हमारी एक से ज़्यादा लोएस्ट डिग्री टर्म होंगी तो हम Maclaurin Method का यूज़ करेंगे। अब आइए इसके लिए वर्किंग रूल देख लेते हैं किस तरीके से हम इसका यूज़ कर कर radius of curvature निकालेंगे। सबसे पहले हम दी गई इक्वेशन को f x y is equal to zero की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद में हम पुट कर देंगे गिवन इक्वेशन में जहाँ जहाँ हमें y दिख रहा है, y के इक्वल में हम p x plus q x के डिवाइडेड बाई टू फैक्टोरियल, और ये कंटिन्यूसली आगे तक चलती जाती है प्रोसेस, इस तरीके से हम उसमें पुट कर देते हैं। और इसको पुट करने के बाद में गिवन इक्वेशन में हम उस इक्वेशन को सोल्व करते हैं। सोल्व करने के बाद में हमारे पास जो ये p और q जो ये है, इनकी वैल्यू हमारे पास आ जाती है p और q की। तो फिर इन p और q का हम यूज़ कर कर radius of curvature निकाल लेंगे। Radius of curvature निकालने का फिर हमारा फॉर्मूला आ जाता है that is one plus p square power three by two divided by में क्यू। इसका मेथड का यूज़ करके हम इस तरीके से हमारी radius of curvature निकाल सकते हैं। ये जो हमारा Maclaurin Method है इसको Maclaurin expansion method के नाम से भी जाना जाता है। तो आइए इससे रिलेटेड हम एक एग्जाम्पल कर लेते हैं। तो हमारा एग्जाम्पल दिया गया है that find the radius of curvature of curve a into y square minus में x square is equal to x cube at origin. तो इसको अगर हम सोल्व करते हैं तो उसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं, ए की मल्टीप्लाई कर देते हैं तो a y square minus a x square और ये इधर प्लस का इधर आके माइनस का जाएगा इज इक्वल टू जीरो। ये हमारी कौन सी फॉर्म आ गई है, f of x y equal to zero form में हमने इसको कन्वर्ट कर लिया है। अब अगर हम देखें तो इसमें लोएस्ट डिग्री टर्म दो है, दो है इसलिए हमने Maclaurin Method का यूज़ कर रहे हैं, अदरवाइज़ हम इसको न्यूटन्स मेथड से भी सॉल्व कर सकते थे। तो इसको यूज़ करते वक्त अब हम क्या पुट करना है, हमें ये पुट करना है कि जो y is equal to p x plus q x square divided by two factorial, इस इक्वेशन में ये वैल्यू हम पुट कर देते हैं जहाँ जहाँ हमें y दिख रहा है। तो यहाँ y था, यहाँ पर हमने वैल्यू पुट कर दी, उसका स्क्वायर था, स्क्वायर कर दिया, minus a x square minus में x cube equal to zero आ गया। अब इसका स्क्वायर हम ओपन करते हैं तो a multiply में है, पी एक्स का स्क्वायर करेंगे, पी स्क्वायर एक्स स्क्वायर आएगा, plus q square x raise to power four आ जाएगा, डिवाइड में टू फैक्टर फोर आ जाएगा। ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलती जाएगी, सभी का स्क्वायर होगा। फिर अगर हम देखते हैं एक जनरल प्रॉपर्टी हमें याद होगी कि हमारे पास अगर A plus B whole square करना होता है तो उसको हम लिखते हैं that is A square plus में बी स्क्वायर प्लस में ट्वाइस ऑफ ए बी। इस तरीके से चाहे हमारे पास कितनी टर्म हो, एक बार उनका खुद का सम फिर टू से मल्टीप्लाई कर कर आपस में उनकी मल्टीप्लाई हो रही है। तो वही मेथड हमने यहाँ पर अप्लाई किया है। ए स्क्वायर कर दिया प्लस में B square plus C square D square, आगे जितनी टर्म थी उनका स्क्वायर कर दिया। फिर हम क्या करते हैं, ट्वाइस ऑफ ए बी करते हैं। ट्वाइस ऑफ ए बी करेंगे तो वो क्या आएगा, पी क्यू एक्स क्यूब आ जाएगा। और ये continuously twice of B C करेंगे, twice of C D, twice of E F, ऐसे करते जाएंगे मल्टीप्लाई, और ये आगे तक प्रोसेस है वो चलती जाएगी। माइनस में ए एक्स स्क्वायर है, माइनस में एक्स क्यूब है, इक्वल टू ज़ीरो आ गया। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को कॉमन लेते हैं। यहाँ पर अगर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कॉमन लें तो वो क्या आएगा, ए पी स्क्वायर आएगा, और यहाँ पर माइनस का ए स्क्वायर आ जाता है। फिर हम क्या करते हैं, एक्स क्यूब के कोफिशिएंट को एक तरफ कर लेते हैं। तो एक्स क्यूब हमारा यहाँ है, एक्स क्यूब का कोफिशिएंट क्या आएगा, ए की मल्टीप्लाई करके आएगा तो ए पी क्यू आ जाएगा, माइनस में वन इक्वल टू ज़ीरो। अब अगर हम दोनों तरफ कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हमारा ये दे रखा है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ज़ीरो है, तो दोनों तरफ अगर हमने कंपेयर किया तो ए पी स्क्वायर माइनस में ए इक्वल टू ज़ीरो आ गया। तो यहाँ से ए कॉमन लेकर कैंसिल हो जाएगा, पी स्क्वायर माइनस में वन इक्वल टू ज़ीरो आ गया, तो पी की वैल्यू आ गई प्लस माइनस ऑफ वन आ गई। सिमिलरली एक्स क्यूब के कोफिशिएंट को कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर एक्स क्यूब का कोफिशिएंट ज़ीरो है, तो कंपेयर करेंगे that will be A P Q minus में वन इक्वल टू ज़ीरो आ गया। तो यहाँ से देखते हैं ए पी क्यू, ये माइनस का इधर जाके प्लस का वन हो जाएगा, पी क्यू देखते हैं वन डिवाइडेड बाय में ए आ जाता है। अब हमारी पी की वैल्यू क्या आई थी, प्लस माइनस वन, वो यहाँ पुट कर देते हैं तो क्यू की वैल्यू क्या आ जाती है, plus minus one divided by में ए। अब हमें रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना आता है, that is rho is equal to one plus P square power three by two divided by में क्यू होता है। तो वन प्लस पी की वैल्यू क्या है, प्लस माइनस वन स्क्वायर करेंगे तो प्लस का बना जाएगा, पावर थ्री बाई टू देर की डिवाइडेड बाय में क्यू, क्यू की वैल्यू क्या है, plus minus of one divided by में ए हो गया। तो ये प्लस वन प्लस वन कितना हो गया, two, two raise to power three by two को क्या लिख सकते हैं, two under root of two लिखा जा सकता है। ये वन बाय में था तो ऊपर जाके मल्टीप्लाई में हो जाता, प्लस माइनस का साइन है वो इसके आगे लग जाता है। तो इस तरीके से हम जो हमारी रेडियस ऑफ कर्वेचर है Maclaurin Method से हम इस तरीके से निकाल सकते हैं। Thank you.